दोस्तों अब आपको भी 2024 में मिल सकता है Finland का work visa. जी हां दोस्तों, क्योंकि Finland ने अनाउंस किया है कि 2024 में उनको करीब 2 लाख फॉरेन वर्कर्स की जरूरत पड़ने वाली है और वो फॉरेन वर्कर्स को हायर करने वाले हैं दोस्तों अलग अलग सेक्टर्स में, क्योंकि लेबर शॉर्टेज पड़ी हुई है दोस्तों। जैसा कि मैं आपको बताते हुए आ रहा हूं कि अलग अलग यूरोपियन कंट्रीज में जो है लेबर शॉर्टेज पड़ी है दोस्तों, इसी तरीके से Finland में भी इस वक्त लेबर शॉर्टेज है, जहां पर जो है आपको दोस्तों बहुत सारी अलग अलग जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी और आपको 7 से 15 दिनों के अंदर अंदर वीजा मिल सकता है दोस्तों, अगर आपको एक अच्छा एम्प्लॉयर मिल जाए। साथ ही मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों कि किस तरीके से आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किस तरीके से जो है आप वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, आपको कौन सा वीजा मिलने वाला है, साथ ही आपको सैलरी कितने मिलने वाली है दोस्तों, किस तरीके से CV और Cover Letter आपको अपलोड करना है, सारी की सारी जानकारी जो है दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। बस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं Public Engine. और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, क्योंकि हमारे चैनल में मिलती है दोस्तों आपको बहुत ही बढ़िया जानकारी, हमेशा ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन देता हूं दोस्तों, और आज भी आपको ऑथेंटिक जानकारी देने वाला हूं। जिन जॉब्स के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, वो जॉब्स जो है बहुत ज्यादा इन डिमांड जॉब्स है दोस्तों, और अगर आपको वो जॉब्स मिल जाती हैं तो एम्प्लॉयर आपको फूड, अकोमोडेशन और ट्रांसपोर्टेशन वगैरह सबका खर्चा दे सकता है दोस्तों। जी हाँ, Finland में आपको जो है 80 to 90% employers ऐसे मिलेंगे जो आपको ये सारे के सारे बेनिफिट्स देते हैं दोस्तों और अच्छी सैलरी भी देते हैं। अगर सैलरी की बात की जाए दोस्तों तो अगर आप अनस्किल्ड जॉब्स करने के लिए जाते हैं तो आपको 2000 से 2500 यूरोस कमाने का मौका मिलता है दोस्तों। और अगर आपको स्किल्ड जॉब्स करने के लिए जाना चाहते हैं दोस्तों तो आपको जो है 4000 से 4500 यूरोस कमाने तक का भी मौका मिल सकता है दोस्तों। और ये मैं कुछ ऐसे ही नहीं बोल रहा हूं दोस्तों, मैं आपको वीडियो में दिखाने वाला हूं एज अ प्रूफ। बस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। जब अप्लाई करूंगा ना तो आपको दिखाऊंगा कि भैया आप कितना कमा सकते हैं एक घंटे का और कितना कमा सकते हैं मंथली, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहा हूं कि एंड तक बने रहिएगा दोस्तों, स्किप मत कीजिएगा। बात कर लेते हैं थोड़ी सी Finland की। Finland की अगर बारे में बात करी जाए दोस्तों तो Finland ज्यादा बड़ी कंट्री नहीं है, ठीक है, लेकिन यहां पर जो है आपको अच्छी जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि मतलब डेवलपमेंट में जो है अच्छी खासी नंबर पे है दोस्तों, ठीक है। Finland की पॉपुलेशन भी ज्यादा नहीं है दोस्तों, मात्र 54-55 लाख लोग रहते हैं यहाँ पर। और अगर नेबरिंग कंट्रीज की बात की जाए दोस्तों तो नॉर्वे, स्वीडन और रशिया जैसी कंट्रीज से घिरा हुआ है ये दोस्तों। और यहाँ पर जो है आपको बहुत सारी जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी। मैं बार बार इस चीज को रिपीट इसीलिए कर रहा हूं दोस्तों क्योंकि लोगों को विश्वास ही नहीं होता है इस बात पे कि वहां पर जॉब्स अवेलेबल है। अभी जब मैं स्क्रीन पे लेकर के जाऊंगा आपको तब आप देखना खुद से कि भैया कैसे आपको जॉब्स मिल सकती है और किस तरीके से आपको वीजा मिल सकता है। देखो, जॉब अप्लाई करने का तरीका तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले आपको मैं इन डिमांड जॉब्स के बारे में बता देता हूं। अभी जो यहाँ पर आपको हर सेक्टर्स में जॉब देखने के लिए मिलेंगी दोस्तों। मोस्टली आपको एग्रीकल्चर सेक्टर में भी जॉब्स देखने के लिए मिल सकती है, यहाँ पर आपको हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में जॉब्स देखने के लिए मिल सकती है दोस्तों, और कंस्ट्रक्शन रिलेटेड जॉब्स जो होती है दोस्तों, स्किल्ड जॉब्स जो होती है वो आपको देखने के लिए मिल सकती है। और आप उन जॉब्स के लिए बहुत आसानी से अप्लाई कर सकते हैं मात्र एक CV और Cover Letter बना के दोस्तों। जी हाँ, आप जिस भी जॉब में इंटरेस्टेड हो या फिर आप जो भी काम करते हो दोस्तों उससे रेलेवेंट CV और Cover Letter बनाइए और जॉब्स के लिए अप्लाई करना चालू कीजिए, क्योंकि CV और Cover Letter के बिना आप एम्प्लॉयर को अपने बारे में नहीं बता पाओगे दोस्तों। तो CV Cover Letter आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होने वाला है। अगर आप अपना CV Cover Letter खुद से बनाना चाहते हैं दोस्तों तो आप europa.eu की वेबसाइट पर जा सकते हैं, अदरवाइज आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर पे और हमसे अपना CV Cover Letter बनवा सकते हैं दोस्तों।
एक बार जब आपका CV Cover Letter बन जाता है तो आपको जो है जॉब्स के लिए अप्लाई करना होता है। पहले मैं आपको वर्क वीजा का प्रोसेस बता देता हूं, उसके बाद जॉब अप्लाई करने का तरीका बताऊंगा दोस्तों। जब आप जॉब्स अप्लाई कर लेते हैं, जब आपको एक एम्प्लॉयर मिल जाता है दोस्तों, एम्प्लॉयर आपको सिलेक्ट वगैरह कर लेता है, उसके बाद जो है एम्प्लॉयर आपको वर्क परमिट देता है दोस्तों, ठीक है। आपके सारे डॉक्यूमेंट्स लेगा, आप आपके वर्क परमिट के लिए जो है अपनी अथॉरिटी, अपनी कंट्री की अथॉरिटी में जाकर के अप्लाई करेगा। जब वहां से वर्क परमिट उनको मिल जाएगा तो वो वर्क परमिट आपको भेजेगा दोस्तों, और फिर उस वर्क परमिट के बिहाफ पे जो है दोस्तों आप अपनी कंट्री में अपनी एम्बेसी में जाते हैं दोस्तों, Finland की एम्बेसी में जाते हैं और वहां जाकर के जो है वर्क वीजा एप्लीकेशन फॉर्म डालते हैं, जिसके बाद जो है आपको वर्क वीजा मिल जाता है दोस्तों, ठीक है। क्योंकि वहां पर लेबर शॉर्टेज बहुत ज्यादा चल रही है तो दोस्तों वहां के जो एम्प्लॉयर है वो जल्दी से जल्दी प्रोसेसिंग करना चाहते हैं, इसीलिए अभी जो है मात्र 15 दिनों के अंदर में भी आपको वीजा मिल सकता है और हो सकता है 7 दिनों के अंदर में भी मिल जाए दोस्तों। लेकिन इसके चांसेस जो है ज्यादातर आपकी स्किल्स और आपके क्वालिफिकेशंस पे डिपेंड करते हैं दोस्तों कि आप कितने लायक हैं, ठीक है। अगर आपकी बहुत ज्यादा जरूरत हुई वहां पर एम्प्लॉयर को तो वो तो कहेगा कि भाई तुरंत ही आ जाओ, समझ रहे हो। और अगर आप मतलब ऐसे हो, नॉर्मल से हो, आपके स्किल्स भी नॉर्मल से हैं, तो फिर वो कहेंगे कि ठीक है जितना नॉर्मल टाइम लगता है उतना नॉर्मल टाइम पे आओ, ठीक है। तो ये चीज होने वाली है दोस्तों। जो वीजा आपको मिलता है वो होता है टाइप डी वीजा, जिसे लॉन्ग स्टे वीजा भी कहते हैं दोस्तों। आप लॉन्ग स्टे वीजा लेकर के 1 साल तक के लिए वहां रह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप चाहे तो एक्सटेंशन वगैरह करवा सकते हैं वहां पर रहते हुए ही, ठीक है। तो ये वर्क वीजा का प्रोसेस हो गया दोस्तों। कुछ जॉब्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है दोस्तों। सैलरी आपको बहुत अच्छी मिलने वाली है, इस चीज की गारंटी मैं आपको दे चुका हूँ, ठीक है। अभी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको जो है एक जॉब पोर्टल पे लेके आया हूँ जो कि Finland का बहुत ही पॉपुलर जॉब पोर्टल है दोस्तों। इसको कहते हैं ड्यूनिटोरी, ठीक है। तो इस वेबसाइट पे आने के बाद जो है आपको कुछ नहीं करना है, आपको जॉब्स के लिए सर्च करना है। यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं ये होम पेज है इनका दोस्तों। यहाँ पर लिखा हुआ है all jobs and their salaries too, ठीक है। यहाँ पर आपको जॉब्स के बारे में बताया जाएगा और उनकी सैलरीज के बारे में बताया जाएगा। यहाँ पर सर्च करने के लिए जो है आपको सर्च बार दिया गया है दोस्तों, जैसा कि हर जॉब पोर्टल पे दिया जाता है। यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर आप यहाँ से डायरेक्ट सर्च करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों, नहीं तो यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर सेक्टर्स या फिर कुछ जॉब्स दिए जा रहे हैं दोस्तों, जिन पे क्लिक करके आप उससे रिलेटेड जॉब्स देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है टोटल ऑफ 36,889 jobs advertisement in the service. उसके बाद 8,000 जॉब्स जो है इस वीक जो है ऐड की गई है। तो अभी करीब जो है आपको 37,000 जॉब्स के करीब जो है देखने के लिए मिल जाएंगी दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपको जो और भी सारी चीजें देखने के लिए मिल जाएंगी Finland के लेबर मार्केट से रिलेटेड और Finland के अलग अलग सेक्टर से रिलेटेड, वो सारी चीजें अगर आप देखना चाहते हो तो देख सकते हैं। यहाँ पर आपको जॉब भी देख सकते हैं दोस्तों, नीचे जॉब्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर साथ ही आपको कुछ जॉब सीकर्स टूल्स देखने के लिए मिल जाएंगे, प्रोफेशनल गाइड, जॉब सीकर गाइड, उसके बाद लेबर मार्केट एंड स्टैटिस्टिक्स, ये सारी की सारी चीजें भी आप यूज कर सकते हैं दोस्तों, जिससे कि आपको जो है Finland के लेबर मार्केट का थोड़ा अंदाजा लग जाए, ठीक है। यहाँ पर आपको जो है डायरेक्ट सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, सर्च करके जो है आप डायरेक्ट जॉब्स देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं, bike taxi driver, restaurant and kitchen, उसके बाद टॉप सेलर, उसके बाद heavy equipment mechanic, summer jobs, उसके बाद from passing lane to Microsoft माइक्रोसॉफ्ट प्लेटफॉर्म एक्सपर्ट की जरूरत है दोस्तों, टीचर्स की जरूरत है दोस्तों, सिक्योरिटी गार्ड्स की जरूरत है दोस्तों, पीडियाट्रिशियन की जरूरत है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं समर जॉब्स विथ फॉर्कलिफ्ट की जॉब अवेलेबल है दोस्तों। यहाँ पर आपको परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट हर टाइप की जॉब्स देखने के लिए मिलेगी दोस्तों। रूफर्स और पेंटर्स की जॉब अवेलेबल है। इतनी सारी जॉब्स आपको देखने के लिए मिलेंगी और आप जो है नेक्स्ट पेजेस पे जा जाके और भी जॉब्स देख सकते हो दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर एक ये डायरेक्ट सर्च करने का ऑप्शन हुआ जो कि मैंने आपको दिखाया मेन पेज से किस तरीके से आप यहाँ आ सकते हैं। अगर आप यहाँ पर अलग अलग टाइप का जॉब सर्च करना चाहते हो तो वो मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर आपको 3 मेन्यू बार में जाना है, ओपन जॉब्स वाला ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर बाय प्रोफेशनल टाइटल वाला एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, जिसमें आप जो है प्रोफेशनल टाइटल के हिसाब से जो है जॉब सर्च कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं mechanic, expert, 4%, trainee, manager, junior and entry level assignments. उसके बाद कुक की जॉब अवेलेबल है, domestic worker, practical nurse, seller, master, nurse, cleaner, substitute, shift worker की जॉब अवेलेबल है। सपोज आप मैकेनिक की जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो मैकेनिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और मैकेनिक से रिलेटेड जो है जितनी भी जॉब्स होंगी दोस्तों सिमिलर मिलती जुलती वो सारी की सारी आपके सामने आ जाएंगी। देख सकते हैं electrical machine and pipe fitters and welders for industry, mechanical maintenance installers, electrician, machine fitters, tool fitters, फलाना फलाना। आप देख सकते हो इतनी सारी जॉब्स आ गई है हमारे सामने दोस्तों। और इन जॉब्स के लिए अप्लाई करने का तरीका भी बहुत आसान है, आपको कुछ नहीं करना है। मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप इलेक्ट्रीशियन की जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कहा गया इलेक्ट्रीशियन की जॉब के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करना है हमें दोस्तों। क्लिक करने के बाद जो है आप नीचे की तरफ देख सकते हैं, ऊपर भी अप्लाई फॉर जॉब वाला ऑप्शन है, ठीक है। और नीचे की तरफ जो है आपको जानकारी देखने के लिए मिलेगी दोस्तों कि क्या जॉब में आपको सैलरी मिलने वाली है, क्या आपको करना है, क्या आपको बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, सारी की सारी जानकारी देखने के लिए मिलेगी। साथ ही दोस्तों आपको याद ये रखना है कि आपको जो अपना गूगल ट्रांसलेट हमेशा ऑन रखना है। आप गूगल पे जब ये पेज ओपन करोगे तो ये पेज जो है अपने आप फिनिश में इंग्लिश में ट्रांसलेट हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये पेज जो है फिनिश में ही ओपन होता है, पहले फिनिश लैंग्वेज में ओपन होगा दोस्तों। गूगल ट्रांसलेट ऑन नहीं होगा तो ये इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं होगा, ठीक है, तो दिक्कत आ सकती है आपको। तो आपको ट्रांसलेट वाला ऑप्शन जो है ऑन रखना है, ठीक है। यहाँ पर आपसे जो है क्या मांगा जा रहा है, यहाँ देख सकते हैं readiness to do electrical installation either independently और under the guidance of professional, ठीक है। आपको जो है काम करने के लिए हमेशा तैयार रहना है। उसके बाद आपको जो है नई चीज़ों को अडॉप्ट करने के लिए भी हमेशा तैयार रहना है। आपको ट्रैवल वगैरह करने के लिए कहा जा सकता है दोस्तों, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है। और आपका जो है गुड वर्किंग एटीट्यूड होना चाहिए। सारी की सारी जानकारी जो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। इस तरीके से जो है दोस्तों आपको हर पेज पे कुछ ना कुछ देखने के लिए मिलेगा। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आप देख सकते हो, पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप देखिए, ये हर पेज पे जो है आपको हर जॉब के अंडर जो है देखने के लिए मिलती है दोस्तों। तो ये हमें जरूर पढ़ना होता है ताकि हमें पता चल सके कि क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ बेनिफिट्स वगैरह दिए जा रहे हैं दोस्तों, और पे आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं आपको पे दिखाता हूँ दोस्तों। ये देख सकते हैं पे कितना मिल रहा है आपको, ये देखिए 2000 से 4000 पर मंथ, ठीक है। और ये यूरोज होने वाले हैं दोस्तों। 4000 यूरोज अगर आप कमाना चाहते हैं दोस्तों तो आपको जो है अप्लाई कर देना है। जल्दी से जल्दी अपना CV Cover Letter बनाइए और दोस्तों अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने का तरीका क्या होने वाला है वो भी मैं आपको बता देता हूं, बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। आपको जो है इस अप्लाई फॉर जॉब वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ आपको डिफरेंट एक कंपनी की वेबसाइट पे लेकर आया जाएगा। मतलब ये जो कंपनी है, जिस कंपनी ने जॉब पोस्ट की थी उस वेबसाइट पे, उस कंपनी की वेबसाइट पे आ गए दोस्तों। अब जैसे देखिए यहाँ पर जो है ये अभी फिनिश लैंग्वेज में, तो हम यहाँ पर गूगल ट्रांसलेट का इस्तेमाल करेंगे। ट्रांसलेट वाले ऑप्शन पे गए, यहाँ देखिए इलेक्ट्रीशियन हो गया, सर्च here वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जो है कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं, क्या आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, क्या आपके पास ऑक्यूपेशनल सेफ्टी कार्ड है, क्या इलेक्ट्रिकल वर्क सेफ्टी कार्ड है, ये सारी चीजें जो है आपसे आपके जॉब से रिलेटेड है दोस्तों। अगर आपके पास है तो ओके, नहीं है तो आप अप्लाई नहीं करिएगा। यही सारी चीजें देखनी होती है, ध्यान देनी होती है, ठीक है। अगर आप वहां पर नो करोगे और फिर अप्लाई करोगे तो उसका रिस्पॉन्स अलग हो सकता है दोस्तों। तो यहाँ पर first name, last name, email डालना है, फोन नंबर डालना है, CV अपलोड करना है। देखिए CV की बात जो मैं करता हूँ वहां पर आप देख सकते हैं खुद से, ठीक है। अपलोड CV का ऑप्शन आ गया दोस्तों। तो यहाँ पर क्लिक टू अपलोड पे क्लिक करके जो है आपको CV अपलोड करना है। एडिशनल फाइल्स में आपको जो है Cover Letter अपलोड करना है या फिर अपना आप Cover Letter पेस्ट कर सकते हैं दोस्तों, दोनों ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। फिर ये दो जो ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, इन दोनों ऑप्शन पे जो टिक करके सबमिट एप्लीकेशन कर देना है और इस तरीके से दोस्तों आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये इतना इजी प्रोसेस होने वाला है दोस्तों। और मैंने आपको बताया था जैसा कि सैलरी आपको अच्छी मिलने वाली है, जैसा कि मैंने आपको दिखा भी दिया दोस्तों कि सैलरी अच्छी मिल रही है। अब सपोज किसी और जॉब के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो प्रोसेस क्या होने वाला है, सेम ही प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा। सपोज आप टूल फिटर की जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो, ठीक है, तो टूल फिटर की जॉब मैंने ओपन कर लिया है। इसमें जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ लेंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है सैलरी के बारे में बताया नहीं जा रहा दोस्तों, लेकिन सैलरी इसमें भी आपको अच्छी मिलेगी, इस चीज की गारंटी है। यहाँ पर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो नीचे अप्लाई फॉर अ जॉब का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट किए जाएंगे दोस्तों। यहाँ पर थोड़ा सा लोड ले रहा है, ठीक है। लोड लेने में अगर दिक्कत आ रही है या फिर कुछ और प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, तो आपको जो है जॉब के नीचे जॉब डिस्क्रिप्शन वगैरह भी देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर इस पेज में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है तो इसको आप बैक कर लेंगे। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है कि सेंड your application to, ये देख सकते हैं एक ईमेल आईडी दिया गया है दोस्तों। इस ईमेल आईडी पे जो है अपना CV और Cover Letter सेंड करना है, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है send us your CV and salary expectations by February 29, 2024, यानी कि आप अपना सैलरी एक्सपेक्टेशंस भेज सकते हैं कि आपको कितनी सैलरी चाहिए और अपना CV जो है भेज सकते हैं इस ईमेल आईडी पे, ठीक है। तो ये प्रोसेस आपको दिया गया है दोस्तों, आप जो है इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं अगर आपका पेज ओपन नहीं होता है तो। चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, सारी की सारी जानकारी आपको दे दूंगा स्क्रीन पे ही, ठीक है। अब आपने समझ लिया कि किस तरीके से आपको जॉब अप्लाई करना है, किस तरीके से आपको जॉब ढूंढना है। अगर आप प्रोफेशनल टाइटल के बेसिस पे जो है जॉब ढूंढना चाहते हैं तो वो भी आपके पास ऑप्शन है। अगर आप डायरेक्ट जॉब सर्च करना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन है आपके पास। लोकेलिटी वाइज भी आप जॉब सर्च कर सकते हैं दोस्तों और बहुत आसानी से आपको जॉब्स मिलेंगी। और जितने भी मैंने आपको जॉब्स दिखाए दोस्तों, इनमें जो जितने भी इंप्लॉयर्स है ना, वो ज्यादातर आपको जो है फूड, अकोमोडेशन और अलग अलग बेनिफिट्स आपको प्रोवाइड करेंगे दोस्तों। और सैलरी आपने देख लिया दोस्तों, आप बहुत अच्छी सैलरी कमाने के लिए Finland जा सकते हैं, बहुत अच्छा आपके पास मौका है दोस्तों। तो मैं फिर से एक बार आपको जाते जाते बोलूंगा दोस्तों कि वेट करना छोड़िए, अपने लिए जल्दी से एक बढ़िया CV Cover Letter बनाइए दोस्तों और जॉब्स के लिए अप्लाई करना चालू कीजिए, वरना आपके हाथ से मौका निकल जाएगा। बहुत ही अच्छी वेबसाइट पे लेके गया था दोस्तों, आप भी इस वेबसाइट पे जाकर के जॉब सर्च करके दोस्तों डायरेक्ट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मैं हूं सौरभ और आप देख रहे थे Public Engine. मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।